पर थारागड से इस वक खबर सामने आ रहे हैं जहाँ पर मुंसियारी मतकोट मोटर मार्क पर ब्यारों की पुलिया बही है तो वहीं लुम्ती बगीशा बगर में भारी नुपसान हुआ है लोग घर जो है वो अपना खाली करने लगे हैं जारा जिवली में भी भारी नुपसान की जो खबर है वो सामने आई है सौसे अधिक गाउं का जुला मुख्याले से संपर्क तूच चुका है उन तफिरों के जरिये भी आप साफतार पर समझ सकते हैं कि किस प्रकार का जो मंज़र है इस वक्त वहाँ पर होगा आपको बता दें कि एक महिला लापता भी बताई जा रही है इस परे मामले में एक महिला यहाँ पर लापता बताई जा रही है सोनाल गाउं में एक महिला जो है वो लापता बताई जा रही है थारागर से इसके बड़ी खबर सामने आ रही है जहाँ पर मुश्यारी मतकोर्ट, मोटर मार्क पर वियारों का जो पुल है पुलिया जो है वही है यह तस्वीरे आप देख सकते हैं लुमती बड़ी चाह बगर में भारी नुक्सान जो है वह भूए है जो लोग है जो स्थानीय लोग है वह अपने घरों को अपठाली कर रही है वो एक सुरक्षो की स्थान पर जाना चाहते हैं आपकोतादे की जारा जीवली में भी महारी नुक्सार की जो खबार है वो सामने आ रही है सौसे अधिक गावों का जिला मुख्याले से संपर्क भी तूप चुका है वो जिला मुख्याले संपर्क नहीं कर पा रही है आप समझ सकते हैं कि इस वक्त जो आसमानी आफ़त है उससे कितने लोगों को दिक्कते हो रही है अपकोतादे सौसे अधिक लोग अपने घरों को तो यह तस्वीरे आप देख सकते हैं किस प्रकार से जो मंजर है यहां पर आस्मानी आफ़त का वो साफ तोर पर देखने को मिल रहा है मुंसियारी मतकोट मोटर मार्ग पर बियारों की जो पुलिया है वो बही है यह तस्वीरों में आप देख सकते हैं जो लोग है वो जा रही है वो एक सुरक्षूत इस्थान पर पहुँचना चाते हैं उनकी जदो जहद केवल इतनी है कि वो अपनी जान किसी तरह बचा कर एक सुरक्षूत इस्थान पर पहुंच जाएं तो आपको बतादे कि टोकड़ी गार्ड में भी जो पुलिया है वो बही है तो इस तस्वीरों से आप साफ तोर पर अंदाज लगा सकते हैं कि इस वक्त है जो वहाँ पर माहौल होगा वहाँ पर इस्तिति जो परिस्तिति है कि इस वक्त कैसी है इस वक्त यह देख सकते हैं कि अवर जो पुलिया है वह बह गई है यह तस्वीर साफतार पर जो कि तस्वीरे सामने आ रहे हैं साफतार खुद सारा मंजर ग़ा करती है जारा जीवली में भी भारी नुक्सान की जो खबर सामने आई है